बेहतरीन टीमों का भरना, सात टीमें इस म्युनिसिपालिटी चैंपियन चषक के लिए और शानदार टीमों का भरना इस प्रतियोगिता में दिखाई दे रहा है। सात टीमें, टीम के ओनर, टीम के को ओनर, टीम के मैनेजर और मार्केट प्लेयर, सभी का हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत है यूथ ऑफ पाणेफोंड मणगण की ओर से। और शानदार नजारा धीरे धीरे यहां बनता हुआ इस ग्राउंड पर, तलपन ग्राउंड पर। इशारा आ चुका है अंपायर का, खेल के शुरुआत का। हमारे साथ विवरण देने के लिए मैं तो उनसे जुड़ा था, मंगेश मंगेश मडगांवकर को जुड़ा था और मुझे आकर जुड़ गए हैं एक युवा कमेंटेटर, शानदार कमेंटेटर वैभव नमशिकर। आपका बहुत बहुत स्वागत है वैभव। कैमरामैन काफी बढ़िया काम कर, कर, चला रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से। गौरव सावंत पहली गेंद फेस करने की कोशिश करते हुए और उतनी बेहतरीन गेंदबाज उसको गेंदबाजी करेंगे मिलिंद सैल। पहली गेंद लाजवाब गेंद ऑफ स्टंप के बाहर रखी गई थी, टिप्पा खाने के बाद थोड़ी सी करवट लेती हुई चकमा खा गए गौरव सावंत ड्राई खेलने में। पहली गेंद डॉट के तौर पर, डॉट गेंदे वैभव नमशिकर, डॉट गेंदे सोने के भाव में तोली जाती है शॉर्ट ओवर के Cricket में। और इस बार छोड़ दी गई है हवाई मेल गौरव सावंत के बल्ले से, स्ट्रेट ड्राइव के रूप में, छक्के के रूप में तब्दील हो गई है गेंद। बड़ा स्ट्रोक खेला गया है गौरव सावंत ने। पहली गेंद थोड़ी सी चूके जरूर थे, लेकिन दूसरी गेंद पे टूट पड़ते हुए छह रन हासिल किए हैं। क्या शानदार स्ट्रोक, जबरदस्त स्ट्रोक, कोई मौका नहीं, दर्शक फील्डर दर्शक बनते रहे उस गेंद को जो गेंद बाहर जा रही थी छक्के के रूप में। हल्का सा पुश एक्स्ट्रा कवर के क्षेत्र में महबूब मुल्ला फील्ड कर, कर चुके हैं गेंद को, थ्रो भी कर चुके हैं। बहुत बहुत स्वागत है महबूब मुल्ला आपको, आपका स्वागत है यहां।
मिलिंद सैल फिर एक बार गेंद हाथ में थाम कर गेंदबाजी का भार संभालने की कोशिश करते हुए स्कोर बन गया है सात रन, जबकि पहली ओवर प्रगति पर चल रही है मिलिंद सैल की ओर से। और ये फुलटस के तौर पर तुकेश के लिए दी गई थी गेंद पर टूट पड़े हैं छह रनों के लिए। मिड विकेट क्षेत्र के बाहर चली गई है छह रन के लिए ये तुकेश के बल्ले से। दूसरा छक्का। यूथ ऑफ पाणेफंड मणगण के पूरे सदस्य काफी बढ़िया काम निभा रहे हैं। खासकर मैं अजित का नाम जरूर लेना चाहूंगा। अजित एक खिलाड़ी भी है, टीम के सदस्य भी बने हैं और पूरी टीम जुटी हुई है इस प्रतियोगिता को सक्सेसफुल करने के लिए। बहुत बहुत अभिनंदन है पूरे टीम मेंबरों का। लॉन्ग ऑफ के क्षेत्र में खेला गया है सुंदर अखिल देसाई, क्या खिलाड़ी है ये, छोटा पैकेट बड़ा धमाका करने वाले अखिल देसाई है। हम बहुत खुश हो जाते हैं अखिल जब बल्लेबाजी के लिए आया करते। बहुत बहुत स्वागत है अखिल देसाई आपका। फिर एक बार फुलटस के तौर पर खेला गया है, वाइडिश मिड विकेट के क्षेत्र में फील्ड होती हुई सिंगल पे संतुष्ट हो गए तुकेश। सिंगल के सहारे टोटल गई है दो छक्के के जरिए सोलह रन। पहले ओवर की समाप्ति, पहली ओवर समापन हो गई है, सोलह रन बन गई है और इसी ओवर के सिलसिले, इसी ओवर के साथ चली गई तो 64 रन बनने का आसार यहां पैदा जरूर हो जाएगा।
गेंदबाजी का भार संभालने की कोशिश करते हुए रजत पागी, CHANDAN TUSKAR के ओनर खुशवंत भगत और ROYAL WARRIORS के क्या ओनर बालिश देसाई, दोनों का ही हार्दिक स्वागत है। को ओनर का भी हार्दिक स्वागत है, मैनेजर का भी हार्दिक स्वागत है और पूरे दोनों टीमों का सदस्य, टीमों के मेंबरों का हार्दिक स्वागत है। यहां से दूसरी ओवर की शुरुआत करने आए हैं रजत तलपन रिवर एंड से, right arm over the wicket, fielding का मुआयना करते हुए गेंदबाजी का भार संभालने की कोशिश कर रहे हैं रजत पागी। शानदार गेंद रजत की, ऑफ स्टंप के करीब से गेंद आकर कीपर के दस्तानों में आकर रुकी है। सुरेंद्र पागी कीपिंग, कीपिंग का जी, जी, कीपिंग की जिम्मेदारी संभालते हुए उछाल, टिप्पा खाने के बाद काफी उछाल आने के कारण वाइड घोषित हो गई है गेंद। अतिरिक्त रन के सहारे टोटल में एक रन की वृद्धि, एक रन का मुनाफा आ गया है। टोटल बन गई है सत्रह रन, दो छक्के इन सत्रह रनों में शामिल है, जबकि दूसरी ओवर अभी भी शुरू की गई है रजत पागी की ओर से। बड़ा स्ट्रोक तुकेश के बल्ले से, अखिल के पास गेंद रुकी है, रोक दिया गेंद को अखिल ने। छोटा पैकेट है ये, मेरे ओर से मैं जरूर कहना चाहूंगा, छोटा पैकेट लेकिन बहुत ही बड़ा धमाका बल्लेबाजी में करने वाले ये अखिल देसाई है। शांतिपूर्वक खेल चलता हुआ तीसरी मैच है आज के दिन की, दो मैचेस पूरे पार हो गए हैं, आर पार के बीच दो जीत हो शामिल है दो टीमों के बीच। ये तीसरी मैच है आज के दिन की। ये भी मैच काफी बढ़िया मैच होने की संभावना। लॉन्ग ऑफ के क्षेत्र में लपक लिया कैच और गौरव जैसे बेहतरीन बल्लेबाज को चलता किया है डगआउट में। डीजे।
नरेंद्र देसाई लाजवाब बल्लेबाज है, एक बार लय मिल गई तो गेंदबाजों गेंदबाजी की गेंदबाजों गेंदबाजों की छुट्टी करने वाले ये बल्लेबाज है। फ़िलहाल नॉन स्ट्राइकिंग एंड पे खड़े हैं। बल्ले के ऊपरी साल, लेकिन नज़दीक खिलाड़ी नहीं है। नो मैंस लैंड गिर गई है गेंद। सिंगल पे संतुष्ट हो गए तो के सिंगल के सहारे टोटल बन गई है। 19 रन। पहली गेंद फेस करने की इस इनिंग में पहली गेंद अपनी ओर से फेस करने की कोशिश करते हुए नरेंद्र देसाई गार्ड लेते हुए अंपायर से। शानदार खिलाड़ी है ये। काफ़ी Cricket इनकी ओर से हमने देखी है। शानदार बल्लेबाजी किया करते हैं। फ़िलहाल इस मैच में अच्छी बल्लेबाजी होना ज़रूरी है अपने टीम के लिए। सम्मान दिया गेंद को। सम्मान के सहारे रक्षात्मक रंग से, ढंग से मोड़ते हुए कोई रन की गुंजाइश नहीं बनी। डॉट के तौर पर गेंद चली गई है। 19 रनों पे स्कोर रुका हुआ। जबकि दूसरी ओर प्रगति पर चल रही है। पहले ओवर में 16 रन आए थे। अब तो इस ओवर में सिर्फ़ तीन रन खर्च कर चुके हैं रजत। कितनी सटीक लाइन और लेंथ की गेंदबाजी कर रहे हैं। बड़ा स्ट्रोक नरेंद्र के बल्ले से गेंद चली गई है बाउंड्री के बाहर। जैसे मैंने कहा था, उसी प्रकार की गेंद बल्लेबाजी करने की शुरुआत नरेंद्र देसाई ने कर दी गई है। पच्चीस रन, पहले ओवर में सोलह रन आए थे और इस ओवर से नौ ही रन आए हैं। पाँच गेंद तक सिर्फ़ तीन रन आए थे। आखिरी गेंद पर छक्का खाने के कारण नौ रन इस ओवर से आए, आ गए हैं रजत के ओवर से। दो ओवर की समाप्ति पर 25 रन और दो ओवर शेष है और दो ओवर का, दो ओवर का विवरण देने के लिए हमारे सहयोगी युवा कमेंटेटर वैभव नमशिकर।
धन्यवाद संदीप जी, क्या बढ़िया आयोजन है इस श्रृंखला का। दो ओवर की समाप्ति पर 25 रन यहाँ पे बन गए हैं।
और काफी बढ़िया माहौल इस मैदान पर। धीरे धीरे दर्शक इस श्रृंखला का लाभ उठाने के लिए इस मैदान पर जुड़ते हुए, हल्की सी धूप, तकरीबन 20 किलोमीटर की रफ्तार से हवा चलती हुई और इस बीच ये मैच चलता हुआ दो ओवर की समाप्ति पर 25 रन, एक धक्का लग जरूर चुका है। गौरव के रूप में क्या बढ़िया शुरुआत दिलाई थी अपनी टीम के लिए। पहली ओवर में 16 रन जोड़े गए थे। इस बीच तीसरी ओवर की शुरुआत करने के लिए गेंदबाज सर्वेश आए गेंदबाजी का भार संभालने के लिए और ओपनिंग तौर पर बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरे थे तुकेश, अभी भी क्रीज पर डटे हुए। काफी बढ़िया आयोजन है इस श्रृंखला का, म्युनिसिपालिटी चैंपियंस लीग। और इस बीच तीसरे ओवर की पहली गेंद, ये बढ़िया गेंद कट कर दिया, फील्डर वहां पे मौजूद और पैरों के सहारे वहां पे रोका गया है। मिलिंद फील्डर, अच्छी फील्डिंग का मुआयना वहां पे दिखता हुआ और इस बीच एक रन लेने का मौका यहाँ पे बनता हुआ। इस एक रन के सारे स्कोर में बढ़ोतरी होती हुई 27 रन, माफ कीजिएगा 26 रन यहाँ पे बन गए हैं। कम से कम 50 से 60 रन यहाँ पे बनाने पड़ेंगे। चार चार ओवर का एक खेल, पहली ओवर पावर के रूप में डाली गई थी। हल्की सी फील्डिंग में यहाँ पे तब्दीली होती हुई राइट हैंडेड और लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज काफी दिक्कतें पैदा करती है, खास करके फील्डिंग आपको बार बार चेंजेस करने पड़ते हैं इस बीच। ये अगली गेंद, इस बार बढ़िया गेंद डाली जरूर गई थी, थोड़ी सी लेग स्टंप से बाहर यहाँ पे अंपायर का इशारा हम तक पहुंचता हुआ वाइड बॉल, अतिरिक्त रन यहाँ पे जुड़ते हुए इस वाइड के सारे स्कोर में बढ़ोतरी होती हुई 27 रन। अच्छी शुरुआत तो दिलाई थी गौरव ने, क्या लंबा स्ट्रोक लगाया था। और इस बीच फिर एक बार गेंदबाजी का भार संभालने के लिए ये अगली गेंद, इस बार अतिरिक्त उछाल यहाँ पे मिलती हुई रन चुराने की कोशिश और काफी बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट्स, एक रन यहाँ पे हासिल करते हुए और इस एक रन के सारे स्कोर में धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ोतरी होती हुई 28 रन बन गई है। तीसरी ओवर प्रगति पर चलती हुई काफी बढ़िया माहौल यहाँ पे बनता हुआ इस मैदान पर। काफी सारे एक एक दिग्गज खिलाड़ी इस श्रृंखला का लाभ उठाने के लिए इस मैदान पर खेलते हुए और इस बीच ये अगली गेंद, इस बार स्ट्रोक खेलने की कोशिश यहाँ पे जरूर दिखी थी, पर कोशिश कोशिश ही रहती हुई गेंद जाती हुई डॉट के रूप में अच्छी गेंदबाजी यहाँ पे करते हुए रोक लगा दिए रनों पर और काफी दबाव में जरूर लगते हुए बल्लेबाज इस बीच फिर एक बार गेंदबाजी का भार संभालने के लिए सर्वेश जिस तरीके से संपर्क करना चाहते हैं वो संपर्क तो नहीं हो रहा है और एक गेंद डॉट, अच्छी गेंदबाजी यहाँ पे होती हुई और टेनिस Cricket में सोने के भाव में तोली जाती है ऐसी गेंदें।
इस बार बढ़िया गेंद, हालाँकि संपर्क हुआ, गेंद जाती हुई गैप में तकरीबन बाउंड्री लाइन के बाहर और इस बीच आखिरकार एक चौका जुड़ता हुआ इस चौके के सारे स्कोर में बढ़ती होती हुई 32 रन बन गए हैं। अच्छी गेंदबाजी कर ज़रूर रहे थे, आखिरकार संपर्क होता हुआ गेंद और बल्ले के बीच में चौका मिलता हुआ थोड़ी सी हल्की सी राहत यहाँ पे मिलती हुई स्कोरबोर्ड पर और इस बीच फिर एक बार गेंदबाज बाहर संभालने के लिए सर्वेश। इस बार काफ़ी तेज गेंद, काफ़ी बढ़िया फील्डिंग का मुआयना वहाँ पे दिखता हुआ अपने शरीर के सहारे रोका गया उस गेंद को रौनक थे फील्डर। और इस बीच तीसरी तीसरी ओवर की समाप्ति यहाँ पे होती हुई, तीसरी ओवर की समाप्ति पर स्कोर 33 रन बन गए हैं। तीन ओवर की समाप्ति पर 38 रन, काफ़ी बढ़िया ओवर यहाँ पे घटी है। सिर्फ़ 33 रन, काफ़ी बढ़िया ओवर यहाँ पे घटी गई। सिर्फ़ आठ रन आए हैं इस ओवर में। एक चौका लगा था, बावजूद क्या बढ़िया गेंदबाजी की थी सर्वेश ने। और अंतिम ओवर शायद इस इनिंग की कम से कम बीस से पच्चीस रन ज़रूर जोड़ना चाहेंगे बल्लेबाज एक सम्मानजनक स्कोर खड़ा करने के लिए और गेंदबाज का भार संभालने के लिए। अखिल, ये अखिल की पहली गेंद। इस बार बढ़िया गेंद, उतनी अच्छी शॉट वहाँ पे दिखती हुई काफ़ी देर तक हवा में गेंद, कैच लपकने की कोशिश, हालाँकि काफ़ी मुश्किल ज़रूर थी, पर कैचेस विन मैचेस कहा जाता है टेनिस Cricket में। और इस बीच तीन रन लेने का मौका यहाँ पे बनता हुआ, इससे तीन रन के सारे स्कोर में बढ़ती होती हुई 36 रन अंतिम ओवर प्रगति पर चलती हुई अच्छी गेंद के साथ शुरुआत यहाँ पे ज़रूर की गई थी अखिल द्वारा। काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज बल्लेबाजी भी किया करते हैं। और एक पारी उनकी अंशी मैदान पर एक टूर्नामेंट चल रहा था और बड़े से बड़े दिग्गज खिलाड़ी ओपनिंग तौर पर बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरे थे, उसमें सब आउट होकर डगआउट जा चुके थे और अंतिम ओवर में तीस रन चाहिए थे और उस मैदान पर अखिल ने क्या बढ़िया बल्लेबाजी की थी, पाँच छक्के लगाकर उस मैच को समाप्त किया था। और इस पीछे गेंदबाजी का भार संभालने के लिए अपनी टीम को प्रोत्साहन करते हुए हल्की सी फील्डिंग में यहाँ पे तब्दीली होती हुई।
काफी बढ़िया आयोजन है इस श्रृंखला का। काफी सारे टूर्नामेंट इस साल कानकोना एरिया में और काफी प्रोत्साहन देते हुए नए नए खिलाड़ियों को इस बीच ये अगली गेंद, ये लो फुलटस गेंद थी, धीमी गति की गेंद, पढ़ नहीं सके इस गेंद को। काफी बढ़िया वेरिएशन करते हुए अपनी गेंदबाजी में और इसी तरह की वेरिएशन काफी डॉट गेंदे में निकलती है। टेनिस Cricket में काफी वेरिएशन आपको करनी पड़ती है। अच्छी गेंदबाजी यहाँ पे होती हुई और एक ऑलराउंडिंग परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी का इस मैदान पर झलकता हुआ। ये अगली गेंद इस बार ब्लॉकहोल में डाली जरूर गई थी, फील्डर वहां पे मौजूद, सीधा फील्डर के हाथ में जाके रुकती हुई ये गेंद। एक धक्का यहाँ पे लगता हुआ नन के रूप में अच्छे बल्लेबाजी किया करते हैं, पर इस बार थोड़ी सी ताकत यहाँ पे शॉट में कम पड़ती हुई। धन्यवाद डीजे, क्या बढ़िया गेंदबाजी यहाँ पे होती हुई। अंतिम ओवर काफी रोक के रखा है गेंदबाजों ने बल्लेबाजों को। पहली ओवर के समाप्ति पर 16 रन जुड़ गए थे। उसके बाद क्या बढ़िया गेंदबाजी यहाँ पे होती हुई, जिस तरीके से गेंदबाजी हो रही है, हाथ खोलने का मौका नहीं मिल रहा है बल्लेबाजों को। नरेंद्र जैसे बल्लेबाज काफी खामोश लग रहे थे। अंतिम पिछली गेंद पर डगआउट वापस जा चुके हैं। इस बीच नए बल्लेबाज मैदान पर उतरते हुए दीप्ते जाए। इस बार बढ़िया गेंद, शायद बल्ले का किनारा लगा है और हम हमें ऐसा लगा कि शायद बल्ले का किनारा लगा है, पर कोई इशारा नहीं अब तक। एक अच्छी गेंद, थोड़ी सी करवट यहाँ पे लेती हुई गेंद, अतिरिक्त उछाल इस गेंद को डॉट के रूप में जाती हुई गेंद, अच्छी गेंदबाजी यहाँ पे होती हुई और काफी दबाव बल्लेबाजों के उस पर। इस बीच ये अगली गेंद लेके अखिल, इस बार संपर्क हुआ है, आता मात्र मोटो चेंडू मोटो फटको सारासाठी।
बॉल में डाली गई थी। Cricket का ब्रह्मास्त्र माना जाता है उस गेंद को और अंतिम गेंद यॉर्कर लेंथ की क्लीन बोल्ड यहाँ पे होती है। अंतिम गेम पर यहाँ पे विकेट सफलता यहाँ पे मिलती हुई अखिल को इनिंग की समाप्ति होती हुई और इनिंग की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 42 रन, 43 रनों का लक्ष्य यहाँ पे रखा गया है।
ह्या मॅची फाटल्यान जी मॅच जातली ती म्हळ्यार सी एन इलेवन आनी साशा इलेवन. हांव दोनूय कॅप्टना लागीं मागता की टॉस करपाक पॅवेलियना मुखार येवपाक. सी एन इलेवन आनी साशा इलेवन. बॅट्समॅन.
चाळीस मिनट लागता रे एक मॅच करपाक.
चाळीस मॅच लागणार रे. एक वर वयता रे ते.
कितले केल्यार चाळीस मिनट जाय.
एक वर वयता रे. कॉमन कितले घाल म्हण
कमीत कमी मरे पांच मिनटां कमी
चंदन CHANDAN TUSKAR पयली बॅटिंग घेवन कितली काडले फोर्टी सिक्स
फोर्टी थ्री जाय.
धन्यवाद वैभव। पहले बल्लेबाजी करते हुए CHANDAN TUSKAR ने 42 रन बटोरे 43 रनों का लक्ष्य रख, रखा है ROYAL WARRIORS के पास और उस लक्ष्य का बोझ अपने कंधों पे लेके आए हैं। रजत
राजदीपान टॉस
सुरेंद्र। हेच फाटल्यान जी मॅच जातली ती मॅच म्हळ्यार सी एन इलेवन आनी साशा इलेवन. हांव दोनूय कॅप्टना लागीं परत एक खेप मागता की टॉस करपाक पेवेलियना मुखार येवपाक. साशा इलेवनाचो कॅप्टन राजदीप तो? राजदीप. ओके ओके. येता येता पहले बल्लेबाजी करते हुए 42 रन बटोरे CHANDAN TUSKAR ने 43 रनों का लक्ष्य रखा है ROYAL WARRIORS के पास। मेरे साथ बैठे हैं माइक्रोफोन पर वैभव नमशिकर, यूट्यूब माध्यम से लाइव देख रहे हैं, Goa Live Telecast से इस टूर्नामेंट का आनंद लूट रहे हैं आप। स्कोर बोर्ड पे बैठे मंदार और अभी भी माइक्रोफोन से चले गए संदीप पागी। अंपायर का इशारा आ चुका है, दूसरी इनिंग की शुरुआत हो रही है। 43 रनों का लक्ष्य है ROYAL WARRIORS के पास और प्रारंभिक बल्लेबाजी का बार संभाल रही है सुरेंद्र और नॉन स्ट्राइक इन पे खड़े हैं रजत। फील्डिंग की सजावट, point, extra cover, deep cover, long off और लॉन्ग ऑन। पहली गेंद तेज गेंद और ऑफ स्टंप के बाहर। अंपायर, मेन अंपायर ने उस गेंद को अतिरिक्त घोषित कर दिया है, यानी वाइड घोषित कर दिया है। पहला अतिरिक्त रन जुड़ चुका है ROYAL WARRIORS के खाते में। मैच जीतना है तो 43 रनों का लक्ष्य पार करना है ROYAL WARRIORS को। इस बार टूट पड़े एक्स्ट्रा मिड विकेट के ऊपर से मोड़ दिया सुरेंद्र ने, गेंद चली गई है सीमा को चीरती हुई 6 रनों के लिए।
ऊपर से सूर्य ने काफी बढ़िया बल्लेबाज है, फॉर्म में खेल रहे, इस साल बढ़िया बल्लेबाजी की है सूर्य ने। अगली गेंद बढ़िया खेलने की कोशिश जरूर की थी, बल्ला और गेंद के बीच बातचीत नहीं हुई, डॉट चली गई है गेंद। मैच जीतना है तो 43 रनों का लक्ष्य है ROYAL WARRIORS के पास। काफी बढ़िया विकेट है, ये हार्ड विकेट बनाई है यूथ ऑफ मनगन पानेफन के ऑर्गेनाइजरों ने। गौरव सावंत फिर एक बार तैयार अपने बॉलिंग पर, right arm over the wicket. इस बार सीधे बल्ले से खेला है गेंद को एक्स्ट्रा कवर की दिशा में। फील्डर सर्कल में थे, जब तक फील्डर उस गेंद को गैदर करे तब तक मौका था दो रन चुराने का, दो रन चुरा लिया और इस दो रन के साथ स्कोर में भी वृद्धि होती हुई स्कोर चला गया है नौ रन पर। पहली ओवर जारी है, गेंदबाज है गौरव, दिशा है right arm over the wicket. Guru Pradeshi Devasthan and से गेंदबाजी कर रहे गौरव। हल्की सी उछाल खेल दिया है स्क्वायर लेग अंपायर की दिशा में, डीप स्क्वायर लेग पर फील्डर मौजूद है, तुकेश के रूप में एक ही रन मिलेगा सुरेंद्र को और इस एक रन के साथ स्कोर चला गया डबल फिगर में। टॉस कौन निकला? टॉस बॉलिंग बल्ले को चाटा गेंद ने और सीधी चली गई है कीपर के दस्तानों में। पहले विकेट का पतन हो चुका है ROYAL WARRIORS का, रजत वापस चले गए है। ऑफ स्टंप के बाहर थी, तेज गेंद थी, उछाल मिली थी, उस गेंद को छेड़छाड़ करने की कोशिश की थी, बल्ले का चुम्मा लिया गेंद ने और सीधी चली गई है कीपरों के दस्तानों में। पहला झटका लग चुका है ROYAL WARRIORS को रजत के रूप में। के बीच में सीएन इलेवन ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का निर्णय लिया और बल्लेबाजी की दावत दी गई है साशा इलेवन को। फिलहाल सफलता तो प्राप्त कर चुके हैं गौरव रजत के रूप में, बिना कोई योगदान देते हुए खुद कप्तान है रजत, बिना कोई योगदान देते हुए वापस चली गई है पेविलियन में और अब रजत का स्थान ग्रहण करने के लिए आए नए बल्लेबाज।
सम्राट।
सम्राट। सम्राट आए सुरेंद्र का साथ देने के लिए। सुरेंद्र है नॉन स्ट्राइकिंग पे और सफलता के बाद फिर एक बार तैयार। गौरव अपने बॉलिंग पर राइट आर्म ओवर the wicket. इस बार बढ़िया गेंद, छेड़छाड़ी करने की कोशिश, जोरदार अपील भी हुई है और अंपायर पे कोई असर नहीं। डॉट और डॉट के साथ ही साथ पहली ओवर की समाप्ति हो चुकी है और पहली ओवर समाप्त होने के बाद एक विकेट खोकर ROYAL WARRIORS ने डबल फिगर यानी 10 रन पर। पहली ओवर खत्म हो चुकी है। डबल फिगर यानी 10 रन पर स्कोर पहुंचा है। एक विकेट तो खो चुके हैं रजत के रूप में। आक्रामक रवैये के बल्लेबाज रजत वापस चले गए हैं बिना कोई योगदान देते हुए अपने टीम के लिए। 43 रनों का लक्ष्य है। अब नए गेंदबाज आए गेंदबाजी का भार संभालने के लिए और स्ट्राइक आया है सुरेंद्र के पास। प्रवीण आए हैं गेंदबाजी का भार संभालने के लिए। रिवर्स स्वीप का इस्तेमाल करते हुए गली की दिशा में गेंद को मोड़ दिया है। गेंद चली गई सीमा को पार करते हुए 4 रनों के लिए। ऑफ स्टंप के बाहर थी गेंद, हल्के सी उछालती उस गेंद को देखा और अपना रवैया यानी अपनी दिशा बदली, रिवर्स स्वीप चले गए और गेंद को पार कर दिया बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रनों के लिए। चौके के साथ स्कोर चला गया 14 यानी 14 रनों पर। हल्की सी अगर मौका मिलता है, हल्का सा मौका मिलता है तो उस पर टूट पड़ते हैं सुरेंद्र। फिर एक बार तैयार प्रवीण अपने बॉलिंग मार्क पर। इस बार भी रिवर्स स्वीप का इस्तेमाल करना चाहते थे, टिप्पा की थोड़ी सी नीची रही, बल्ला और गेंद के बीच बातचीत नहीं हुई, डॉट चली गई है गेंद। दूसरी ओर की दूसरी गेंद डॉट निकालने में तो कामयाबी हासिल की है प्रवीण ने। मैच जीतना है तो 43 रनों का लक्ष्य है। 14 यानी 14 रन बटोर चुके हैं ROYAL WARRIORS, एक विकेट खो चुके हैं रजत के रूप में। इस बार फ्लाइटेड और धीमी गति की गेंद थी, उस गेंद को देखा रक्षात्मक ढंग का इस्तेमाल करते हुए एक्स्ट्रा कवर की दिशा में मोड़ दिया है। खुशवंत वहां मौजूद है, एक ही रन मिलेगा और इस एक रन के साथ और एक रन का इजाफा यानी स्कोर चला गया 15, 15 रनों पर। अभी भी दूसरी ओवर जारी है, मैच जीतना है तो ROYAL WARRIORS को 43 रनों का लक्ष्य। काफी बढ़िया माहौल यहाँ पर।
हल्की सी धूप और थोड़ी सी हवा बहती हुई इस ग्राउंड पर, तलपन ग्राउंड पर। प्रवीण फिर एक बार तैयार, राइट आर्म और the wicket. Full toss गेंद थी, थोड़ी सी नीची थी, रक्षात्मक ढंग का इस्तेमाल करते हुए मिड ऑन की दिशा में खेला है। डीप मिड ऑन पर चुस्त फील्डर, लंबे खिलाड़ी मौजूद है। गौरव एक ही रन मिलेगा और इस एक रन के साथ स्कोर चला है सोलह रन। दूसरी ओवर जारी है, 43 रनों का लक्ष्य है ROYAL WARRIORS के पास। रिवर्स, रिवर्स स्वीप का इस्तेमाल, ऑफ स्टंप के बाहर थी, डॉट चली गई है। तीन बार रिवर्स स्वीप का इस्तेमाल कर चुके, एक बार सफलता प्राप्त की है सुरेंद्र ने, दो बार असफल रहे रिवर्स स्वीप में। तीसरी बार भी रिवर्स स्वीप का इस्तेमाल, पैड को टकराई, जोरदार अपील, लेकिन अंपायर पे कोई असर नहीं। डॉट और डॉट के साथ ही साथ दूसरी ओवर की समाप्ति हो चुकी है और दूसरी ओवर खत्म होने के बाद एक विकेट खोकर रन है सोलह रन। CHANDAN TUSKAR की ओर से तीसरी बॉल लेके आए नरेंद्र। दो ओवर खत्म होने के बाद एक विकेट खोकर ROYAL WARRIORS ने सिर्फ सोलह रन बटोरे। 43 रनों का लक्ष्य है, मैच जीतना है तो ROYAL WARRIORS के पास। रजत वापस चले गए, अब स्ट्राइक है सम्राट के पास और नॉन स्ट्राइक इन पे खड़े हैं सुरेंद्र। काफी अच्छे बल्लेबाज है ये सुरेंद्र, लेकिन थोड़ी सी जल्दबाजी करते हैं, ज्यादा तो रिवर्स स्वीप का इस्तेमाल करना चाहते हैं। फिलहाल फील्डिंग की सजावट, point, deep cover, extra cover, गली।
Long off, long on, deep mid on, deep mid wicket और स्क्वायर लेग। ये फील्डिंग की सजावट है। फुल टॉस गेंद गेंद को खेलने में असफल रहे, ठीक से बल्ले पे आए नहीं, फाइंड शॉर्ट फाइंड पे फील्ड हो चुके हैं। तब तक एक रन लेने का मौका था और इस एक रन के साथ अंपायर का इशारा आ चुका है लेग बाय। लेग बाय के रूप में ये रन जुड़ चुका है ROYAL WARRIORS के खाते में। एक रन के साथ स्कोर हो चुका है सेवनटीन, सत्रह रन, एक विकेट खोकर। नरेंद्र फिर एक बार तैयार अपने बॉलिंग मार्क पर, right arm over the wicket. अब स्ट्राइक चला गया है सुरेंद्र के पास। यही दिशा है सुरेंद्र की और इस बार मोड़ दिया है, मिड विकेट को पार किया है गेंद ने छह रनों के लिए। के बदौलत स्कोर हो चुका है 23 रन। काफी अच्छे बल्लेबाज है ये सुरेंद्र, लेकिन जानबूझकर बल्ले पे गेंद आ रही है, आप खेल रहे हैं और जानबूझकर चेष्टा करते हैं रिवर्स स्वीप खेलने की। फिलहाल फिर एक बार अपने आप को संभालते हुए राइट आर्म ओवर द विकेट. इस बार फुल टॉस गेंद और काफी बढ़िया स्ट्राइक कवर के दिशा में कैच पकड़ी है प्रवीण ने। और सफलता प्राप्त कर चुके, बड़ी सफलता प्राप्त कर चुके हैं नरेंद्र। सुरेंद्र को वापस भेज चुके हैं पेविलियन में। दूसरे विकेट का पतन हो चुका है ROYAL WARRIORS का। फुल टॉस गेंद खेला है लॉन्ग ऑन की दिशा में, फील्डर वहां मौजूद थे, आते आते खेलने की कोशिश की थी उस गेंद को, टाइमिंग असफल रही और सीधी चली गई लॉन्ग ऑन के खिलाड़ी के हाथ में और तीसरे विकेट का पतन हो चुका है।
सुरेंद्र चले गए थे, उसके बाद आते आते फुल टॉस गेंद थी, धीमी गति की गेंद थी, उस गेंद को पढ़ने में नाकामयाब रहे अखिल। खेलना चाहते थे लॉन्ग ऑन की दिशा में, सही टाइमिंग नहीं कर पाए और लॉन्ग ऑन के खिलाड़ी ने कोई गलती नहीं की। तीसरे विकेट का पतन हो चुका है अखिल के रूप में, तीसरी विकेट चली गई है ROYAL WARRIORS की। अब अखिल का स्थान ग्रहण करने के लिए आए नए बल्लेबाज प्रमोद और दो सफलता इस ओवर में प्राप्त की है नरेंद्र ने। बेहतरीन गेंदबाजी का नमूना पेश करते हुए
बॅट्समॅन प्रमोद.
नरेंद्र दो सफलता इस ओवर में। इस बार धीमी गति की गेंद थी, ऑफ स्टंप के बाहर थी, फ्लाइटेड गेंद थी, उस गेंद को खेला है, गेंद चली गई थी गली के क्षेत्र में। जब तक फील्डर उस गेंद को फील्ड करे तब तक मौका था एक रन चुराने का और उस एक रन के साथ स्कोर हो चुका है 24 रन।
ट्वेंटी फोर.
मैच जीतना है तो 43 रनों का लक्ष्य है ROYAL WARRIORS के पास। इस बार हल्की सी उछाल और बढ़िया खेला है मिड विकेट की दिशा में, हवा में गेंद है, फील्डर वहां मौजूद थे लेकिन फील्डर गलती कर चुके हैं, जीवन दान दे चुके हैं खिलाड़ी को और तब तक मौका था दो रन चुराने का और दो रन चुरा भी लिया और इस दो रन के साथ ओवर की समाप्ति हो चुकी है और स्कोर चला गया है 26 रन, 26।
सतरा.
छब्बीस रन हो चुके हैं, छह गेंदों में सत्रह रनों की और आवश्यकता है मैच जीतने के लिए। ROYAL WARRIORS को गेंदबाज आए हैं गेंदबाजी का बार संभालने के लिए राहुल और स्ट्राइक पर है नए बल्लेबाज प्रमोद। छह गेंदे और सत्रह रन। हल्की सी फील्डिंग में परिवर्तन भी करते हुए पहली गेंद बढ़िया गेंद खेला है स्ट्रेट ड्राइव के रूप में, लॉन्ग ऑन की दिशा में फील्डर वहां मौजूद है, एक रन मिलेगा। एक रन के साथ स्कोर चला है ट्वेंटी सेवन रन। पांच गेंदों में सोलह रनों की आवश्यकता। अब स्ट्राइक आया सम्राट के पास। पांच गेंदे सोलह रन। ये मैच जीतने के लिए ROYAL WARRIORS को बढ़िया फील्ड हो चुकी है फॉलो थ्रो पे, लेकिन एक रन लेने में रोक न सके। इस एक रन के साथ स्कोर चला ट्वेंटी एट रन और चार गेंदों में पंद्रह रनों की आवश्यकता है मैच जीतने के लिए। रॉयल हाँ। एक रन, इसी एक रन के साथ स्कोर चला है ट्वेंटी नाइन, उनतीस रन। अब तक तो बढ़िया गेंदबाजी गेंदे फेंकी है राहुल ने। अगली गेंद राइट आर्म ओवर the wicket सम्राट के लिए। फाइन लेग की दिशा में मोड़ दिया है सम्राट ने, गेंद चली गई है फाइन लेग सीमा को पार करती हुई चार रनों के लिए चौके के बदले स्कोर में वृद्धि होती हुई स्कोर चल गए थर्टी थ्री रन, तैतीस।
दोन बॉला दहा.
दो गेंदों में दस रनों की आवश्यकता है मैच जीतने के लिए ROYAL WARRIORS को। बढ़िया गेंद खेलने की कोशिश, पैड को टकराए, रन की कोई गुंजाइश नहीं। आखिरी गेंद पर दस रनों की आवश्यकता। ह्या मॅची फाटल्यान जी मॅच जातली ती म्हळ्यार सी एन इलेवन आनी साशा इलेवन। सी एन इलेवनान टॉस जिखून पयले फिल्डिंग करपाचो निर्णय घेयल्लो आसा आनी बॅटींग करपाक लायिल्ली आसा साशा इलेवनाक। सीधे बल्ले से मोड़ दिया है गेंद को, ऐसा कवर के ऊपर से गेंद चली गई है सीमा को पार करती हुई छह और छह का कोई फायदा नहीं है, मैच तो चली गई है CHANDAN TUSKAR के खाते में।
Man of the match कोण पळय.
नरेंद्र. आता जी मॅच जाल्ली CHANDAN TUSKAR आनी ROYAL WARRIORS ही मॅच जिखल्या CHANDAN TUSKARान आनी ह्या.